अगर आएनस की बात की जाए, मिलिट्री बेस को क्रोस करने के बाद वाफिस में आइनेंट की तरफ गए जरूर है, बड़ चाहाँ जाएंगे बहाँ खत्रा, टीम एनिंग माफरेवर उनकर पज़ार कर जरूर रहे थे, और यहां पर नौक किसी भी से लाफ को देखने को मिल जाएंगे तेट को सबलना पड़ेगा, एक क्रोसफायर है बाहर जाना कट्रे से खाली बिल्कुल नहीं होगा बट पीछे से उनकी के बल्डी भी आपर आप जाती हुई तुपनों प्लेर जोपे ब्लेर बडाला बडार से गाड़ी से पिचलने की कोशिशिवादे के बाद जाएंगे बिल्लियर के द्वारा तेट को नॉकराजाता है, सड़नी पूला का पूला गेम इनस के फेवर में जाता हुआ आप देखें जिस थरीके से प्लेयर का फिनिश आरा है अजसेट सड़नी पूरे के पूरे पूरे वक्त और जज़बाद दिखेंगे और आइनस वो ही लपकर के रेडी हो चुकिया सामने है और वेस बोलते है एक्स्पी बोलते हैं अभी एच्पी बहुत का मैं उनको स्पो करेंगे और लीजे कनिक्शन साने की कोशिश की जाएगी यहां पे बहुत बढ़िया तरीके से नियो ने स्प्रेजी थी एस पी जिस तरीके से वह एच्पी आप देख पार इतनी कम कर दी गया एक और कनेक्शन और यहां पर प्लेयर को डाउन करेंगे ज़रूर जाएगा वो एनिग्मा के वो को डाउन कर देंगे और मुझे लग रहा है इस वाइट के अंदर पूरा पूरा कंट्रोल अपने आथ में रखना चैंगी गॉड लाइक नियो उनके वास मॉका है वीरू की लोकेशन आइग और अब ग्रेट टॉस करेंगे दिखते क्या एक अर वन जाब है रेक्स आपको बहुत दूर दिखने वाला है क्लाच गाड़ वह भी बहुत दूर है तो नियो वसस रेक्स दिसको बना फाइट जिसको आप पिल्कुल मिस नहीं करा जाएंगे लेकिन सर्कल उसके उपर नजर डाल क्यों कि सर्कल इतना फेवर किसी को भी नहीं क जाएगी 2v3 situation बन सरूर सकता है बट नियो पुछ करते आपको दिखते हैं कि अब पाइनली किया जाएगा बट रेक्स गेम चेंज कर रहे हैं सदार जी यहांपे पूरा तरीके से यहां पर वक्त अजजवात को पल्टा इट वास जस्ट अमेजिंग क्योंकि जब अकिलाब जूरे लीजे प्लेश व अलोड़ी आगे आथे दिखेंगे आपको एपे ग्रेट से डामेज दिया जाएगा एक ओपनिंग क्रिएट की जेएगी स्मोपोल क्रीट करना इट वास अगोड देखते हैं कब तक बचा के रखेंगे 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 अब यहांपे जॉन जो किया तो तो प्लेश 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 गोड़ के बादी चालू हो चुकिए एको नॉक्स वहां पे फिस्ट का इस्तमाल करेंगे आरी इस पूस्की जो प्लेश डाउन ते उनको खत्म के एगा जूसी कोशिश कर रहे हैं रिविच के प्लेश को थोड़ा और पीछे धके प्लेश करें कैसी पिकर के सॉनिक फॉक्स को बचाया सके बड मुझे नहीं लगता सॉनिक फॉक्स वहां पे बच जाएंगे बड जूसी काफी जादा ओवर कमिंट करते वे डाउन किये जाएंगे फाइनल बॉक्स के दौरा और इस वाग सिचुएशन काफी जादा इवन तोड़ी सी बचेंगी बच सिल्वो प्लेश सर्वाइब कर रहायत बहुत बहुत आगे आगे आचुके पहले भी देखा है कुछ बड़े क्लचेस करते और लीचे और लीचे और तूसरे के ऊपर एंशिट करेंगे डाउन करेंगे आप भी नाव बुलेट्स हैं रिलोड कर लीचे और आगे बढ़ें क्योंकि अब तो इसरे कनिक्शन आपका इंदेजार कर रहा है उस तीसरे कनिक्शन कर रहा है कि अगर मैंड जो की वह कंफर मेंशन काल लेकिनगे और एट बिटर एस एपिनिश निकाल लेकिकि को पहली टीम को पाहर करीज यहाँ पर है लेकिस य तो पूरे तरीके से हैडरा बंद चुकी है पहां पर कितने ग्रिनेट फिनिशेज इस माच में कितने और ग्रिनेट फिनिशेज हमें अफिनिशेज उनके पास यहां इलिमनेट हुए तो मातर के ओल चार प्लेश्मेंट पॉइंट देड़ने वाले कोशिश करना पड़ेगा फिनिशेज जाते जाते निकाले जड़ुआ जादू उनके पीछे मौझूद रहेंगे जादू बात कर जादो ने मौझूद रहेंग मैक्सी को डाउन किया है, जाना तर्ड, एक और प्लेयर, इस ब्लेक्टाउन केंगे, क्यारी सामने बाउचूत है, डामेज बहुत साथ दियागे, बट नॉक नहीं निकाल पाएंगे, ट्रॉय ख़त्म पाच्टी में, ग्यारा प्लेयर इस पूरे लॉबी में. वाट इस दिस गाई, जिस तरीके से स्प्रेज जा रही है, पूरी के पूरी टीम की ग्रिनेट्स हो गई, स्प्रेज होगी हर एक चीज, बट अब यहां पे थोड़ी थिकर थे, क्योंकि क्लच गॉट को डाउन के जाएगा, अब स्ट्राइकर को करिकिन सही टाइम एक टीम की जाएगा, जोन्दन इस दाओन लिगार श्टाइगा, यह आखरी उमीद रहने वाले है, क्या बहर निकलेंगे, क्या स्परेज देंगे, बड़ा सवाल, क्यूंकि अभी के लिए, सॉकल इनके पास है, सॉकल निकलना जरूर पड़ेगा, बढ़ आभी निकमा के जो अखरी बचे में, उनको देखे वो बस घात लगा कि बैठे में, जैसे टीमिद फ्लीकर, सारे बिए बैठ चुके जीजीए, साथ प्लेश दे के बैठे में, उनके पास ग्रनेज कितने वह ज़रूर देखना पड़ेगा, इस बलैक आने की कोशेश कर रहे थे, गल्ती करी, जीगोर्ड मौस पल्भी होए आपे रिवाइब कर दिये जाएंगे बट सामने केरी माजू रहेंगे जोनतन एक और प्लेयर को डाउन करते हैं जीगोर्ड उनको रिवाइब किया जेगा जोरो सामने माजू देस्पाट के जोनतन के तोरा कात्मा जोनतन नौ फिनिशस के जाब 1v2 का सिच्वेशन होता हुँए तोरा के 2v2 का यहापे सिच्वेशन होँए ओमाक्सी वर्स जानतन 1-1 का सिच्वेशन देब बाहता हुँए जाएब लास्प्लेयर सर्वाइब स्ट्राइकर अकेले बचे प्नी टीम से जानतन अब वो आगे बढ़ना चाहेंगे स्ट्राइकर के लिए बचे वो भी कोशिश करेंगे क्रेक्शन डूनेंगा आगे बढ़के वो करेक्शन निकाला जाएंगा लीजे ग्रेट टॉस कि जाएंगी जांतर को डाउंगे बढ़ स्ट्राइकर के बिलकुल निये जीगोर्ड विदाय यूजी आगे बढ़ेंगे विन चेकंडर फॉर टीम गॉड लाइक अगे बढ़ लिए जाएंगे बढ़ लीजे पीछे से वो श्रेज आएंगे और यहां पर जैक्स ओन नॉक्डाउन करेंगे जोरो फिनिश करते दिखेंगे एक और टीम के लिए बढ़ती दिखने वाली और वो टीम होने वाली है ट लेके अच्पी अब हील अब करना चाहेंगे तंसी कम हाइडरा के बास बहुत सारे मौके हैं इस मैश में फिनिशेज निकालने के लिए शुरूआत अच्छी रही दो फिनिशनों निकाला है बाकी सारी मैच इसके जो कसर है वह इस मैच पर निकाल सकते हैं फिनिश ज्याद क्या हुए एक बार के लिए वहां से निकलने की कोशिश कर रहे है बड़ निजा जो आट कोशिश अभी उनकी जारी है कि कैसे भी करके अपने आपको सर्वाइव कराया जाए फिलाल के लिए टीए से मोस्पब्ली मुझे लगता है कि वह सेफ रहेंगे उतनी ज्यादा प्र के लिए नहीं है और फिलाल के लिए अगर बात करें सर्कल्म के पास निक सर्कल मोस्पब्ली वापस क्यांप अच्छा इरिया है इंके बास ग्रेंट स्टॉस करें की कोशिश कर रहे हैं टी एसम निजा जोड क्या बचके रह पाएं कि एक बड़ा सवाल क्योंकि पूरी की टीम एक साथ मूव कर रही है जहां भी जा रही है पिछले प्लेयर को भी उसी तरीके से डाउन किया गया था इस बार यहां पर निजा जोड के बड़ेंगे जोरों के तरह से वह कनेक्शन आएक और लीचे एक और फिनिश आ जाएगा तीन फिनिश आटरा के पास अलड़ी के लिए टी-एक्स फर्स चुकिया उस एरा पर क्योंकि उनकी लोकेशन और इपता है यहां पर नीचे एंपायम दिखेंगी ऊपर देखेंगी और अच्छा करिक्शन लेके जाएगा पूरे तरीके से अपने इस भार को कम कर पाएंगे किस तरीके से अपने रोल को अदा कर क्योंकि आतंकी बहुत बार बार अगातार आगे पर अच्छार करिक्शन के लिए पीचे सकता बादेख लिए अधिया ओरी बैटे स्मोक के अंदर जाएंगे जो लिकिन हंट करने के लिए आतंकी आ जाएंगे और यह अब यह अपनी एंप के साथ यह आतंक मचात दिखने दो फरिश निकाल चके और TX हैस बिन एलिमिनेट इंद ट्वल्थ पॉट वाइप वाइस पॉट्स एपस वर्स जालिये जनाब करके दिखाएंगे जीगॉड यह अँआपर लोबली स्पोर्स के मन्या को भी टेकडाउं करने वाले है ग्लोबली स्पोर्स अग्रेस अग्र लेकर नीचे रिवाइवल भी यह जा रहा है जोन तरसे मुलोट टाफ डालना इट उसको आने से रोख पाएंगे और अभी जोकर जो की बार बाटे वो ग्रेट टॉसकर चाहते जाएगा लीचे यहां पर एक और प्र गुटन करने गान जोन रोकने वाला है यह तो पैन करत सब्सक्राइब करता है लास्ट पर सब्सक्राइब करने जाएगा जवाब है नहीं गौड लाइक एक प्लेयर गवाया जरूर है बट अभी ओल्रेडी पंद्रा मिनेट के भीतर आर्ट फिनिशिस निगार दूर इस पडिकला पॉइंट पर आपको पता है कि अब आप क्योंकि लुकेशन आपकी पूरी तरीके से रिवील्ड हाँ पोकार वो त्रीय दे करके पीछे अटना चाहते जरूरा है वो चाहते खुद को बचा के रखिया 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 तरफ से गौड लाइक का भी है लिमनेशन आता दिखेगा आपको इवन रेवरेंट इस तरफ जरूर लेकिन अभी भी नॉकाउट तो नहीं आता दिखेगा रखिया रखिया और वर्सिस पॉर एक प्योर बातल के हो यह थोड़ा सा बैदर प्रदर्शन यहां पर उनकी तरफ से आया है पहले रैंगल में याद होगा आपको एक शांदार चिकन निकला था वहीं प्रद नहीं दून पारी कैसे हो सकता है कि इतने नेच वेस्टाइमाली फाइनली पाराडाग्स रिवाइब होने के बाद अपना मैजिक दिखाते हुए सोबराज इस लास मांसानिक फुरी पर आप जरूरे इस पर करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन क्या उनको फिनिश मिला सवाल बनता है लेकिन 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 चेकन डिनर लेकर जाती हुई यह वेट वाली टेकनीक हमने उस दिन सेंफॉक के मैस में देखे ती जहां पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात हुई थी फिलाल क्लिए नकुल की बात करी जाए वहां पर शायद गैस कान था वो ब्लस्ट किया यह अंदर वेहिकल खड़ी थी उसको ब्लस्किया गया वह थोड़ी ज़र में जरूर देखेंगे बड़ेज अभी इंतजार कर रहें नकुल की बात करेंदर जाने की कोशिश कर रहें आटलस महां पर मौजूद रहेंगे प्रिंस दूसरे साइट पर लब्रॉन किया गया न उनको भी यहां से निकलना जरूर पड़ेगा सावितार खत अक्षब की बात करें वो दूसरे साइड एक्जो स्नाक्स के द्वारा डाउन वे और एक्जो वरसे सोल यह फाइट है पान फेवरेट क्योंकि लड़ाई है नमबर वन की देखते हैं कौन से टीम सर्वाइब कर पाइगे बट अबे के लिए गॉबलिन यहां पर बचे वे उनके साथ में आपको हेक्टर देखने को मल जाएगा इट इस गॉइंट बीडिफिकल्ट फोर टीम सोल बिकॉस नेट तो यहां पर आने वाले पंको मेरे खाल से अंदाजा है कि फ्लेयर का पर हो सकते हैं प्लेय काम करा और टीम एक्सो जीत के गई इस पर्टिकुलर बाटल को पर अभी खेल करता है